नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है UPSC व्याख्या में। तो आज हम देखेंगे आपके VBODMAS और BODMAS से पूछे गए आपके महत्वपूर्ण प्रश्न पे चर्चा करेंगे हम लोग। वैसे तो BODMAS का मतलब पता है, भी का मतलब होता है वेनिक्यूलम, जिसका अर्थ होता है बार, और किसी भी अंक के ऊपर लग गया तो बार होता है। और सबसे पहले इसी को हल किया जाता है। बाकी ब्रैकेट ऑफ, डिवाइड, मल्टीप्लाई, ठीक है, एड, सब्ट्रैक्ट, ये सब इसके बाद होते हैं। तो चलिए देखते हैं, ये तो सब पता है आप सभी को। चलिए पहला प्रश्न देखते हैं और आरबी द्वारा परीक्षा में पूछे गए हैं। पहला प्रश्न आपका ये है कि इतना इतना और इतना दिया गया आपका मान, और पूछ रहा है कि बताइए इसका मान क्या होगा, ठीक है। तो इसका मान देखिए आपको तो इसमें कोई ट्रिक नहीं लग पाएगा भाई साहब, इसको सीधा सीधा आपको हल करना पड़ेगा। आठ का क्यूब जानते हैं पाँच सौ बारह होता है, तीन स्थान के बाद लगेगा तो यहाँ पे जीरो आ जाएगा। फिर से जो है गुणे बारह है तो जीरो पॉइंट जो है आपका एक दो और गुणे चार का क्यूब करेंगे तो चौदह का स्क्वायर दो सौ छप्पन होता है और जीरो पॉइंट जीरो दो पाँच छः हो जाएगा, समझ रहे हैं ना। तो इस तरह से जो है आपको हल करना पड़ेगा। हल करके आप इसका मान निकालेंगे तो देखिए ये सीधा सीधा निकाल दिया है, इस पर क्यों हम टाइम वेस्ट करेंगे आपका, ठीक है। यानी कि माइनस का जीरो पॉइंट फाइव वन आपका क्या होगा, राइट आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। चलिए जो क्वेश्चन पर ट्रिक लगेगा उसको हम बताएंगे आपका, ठीक है। अगला क्वेश्चन ये है आपका, देखिए इस क्वेश्चन में काफ़ी हम लोग गलतियां करते हैं, और गलतियां कहाँ करते हैं कि वो वो स्टार्ट करते हैं यहाँ से। कहाँ से स्टार्ट करते हैं, यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो ठीक है, यहाँ से तो आपने स्टार्ट कर दिया, लेकिन फिर इसी को लाकर आप इसमें जोड़ रहे हैं तो सबसे बड़ी गलती कर रहे हैं भाई साहब, ये समझ रहे हैं ना, सबसे बड़ी गलती कर रहे हैं। तो करना क्या है, तो ठीक है आप यहाँ तक कर लीजिए, पहले इसको हल कीजिए भाग वाले को, उसके बाद से आप इसको हल कीजिए, तब जाके आप प्लस वाले को जोड़िए, आपका आंसर आसानी से आएगा। तो देखिए ये तरीका होता है। तो यहाँ से देखेंगे तो तेरह सत्ताईस में से तेरह घटाएंगे तो माइनस का आपका आएगा चौदह, कितना आएगा चौदह। और छप्पन में भाग करेंगे तो माइनस का क्या बचेगा चार। यानी कहने का मतलब ये है कि सर जब इसको हमने डिवाइड किया, यहाँ तक जो डिवाइड किया वो माइनस का चार आया, ठीक है, और इसके पहले प्लस लगा हुआ है, ध्यान दीजिएगा। तो इसका काम खत्म हो गया, ये काम खत्म। अब उसके बाद से इसको चलिए, अब इस भाग वाले को इसको पूरा हल करना पड़ेगा, यहाँ पे भाग है ना पूरा, तो इसको हल करना पड़ेगा। और उससे पहले जो है आप इसको कीजिए, तो यहाँ पे देखिए माइनस छः और माइनस पहले लगाया छः के, माइनस छः के पहले माइनस लगाया, यानी कि प्लस का छः हो जाएगा। और उसके बाद से चार है और उसके बाद से गुणे माइनस पाँच है, तो पाँच चौके बीस हो जाएगा। अब बीस में से छः घटाएंगे तो माइनस का कितना हो जाएगा चौदह, तो यहाँ पे आया माइनस का चौदह, और इसके पहले क्या है भाई साहब ब्रैकेट, और यहाँ पे है आपका भाग, यानी कि ये भी हल किए तो ये वाला मान हमारा आ गया, ठीक है। ज़रा ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, ठीक ना। उसके बाद से बात करें तो यहाँ पे ये माइनस का चार आया था, ठीक है। बात करते हैं अब इसको, तो पच्चीस और तैंतीस कितना होगा, पच्चीस में से तैंतीस घटाएंगे तो माइनस का अट्ठाईस होगा, माइनस का अट्ठाईस होगा। अट्ठाईस में से फिर बीस घटाएंगे तो कितना हो जाएगा सर, तो ये सर अट्ठाईस होगा और माइनस का अट्ठाईस होगा, माइनस का आठ होगा, सॉरी यहाँ पे क्या होगा माइनस का आठ होगा।
तो ये माइनस का आठ हो गया और उसके बाद से फिर इधर भी माइनस है तो माइनस और माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो यानी कि बीस और बीस आठ कितना हो जाएगा अट्ठाईस। तो यहाँ से आप भाग करेंगे तो माइनस का कितना आ जाएगा दो, इधर से माइनस का दो आया। कहने का मतलब ये है कि जब आपने इसको हल किया, जब आपने इसको क्या किया, इसको हल किया तो माइनस का कितना आ गया दो, इन दोनों को मिलाकर, ठीक है, हल कर इन दोनों को मिलाकर जो आया वो माइनस का कितना आ गया दो आ गया। और इधर जो हल किए थे वो कितना आया था माइनस का छः आया था, क्या था माइनस का चार आया था, सॉरी क्या आया था माइनस का चार आया था। और चार और दो जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा छः, और माइनस छः को किसमें है ऑप्शन नंबर बी में है, और यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्या ये जो चीज़ें हैं आपकी समझ में आई है ना, यानी कि चौदह भागे माइनस में था ना यार, तो भाग किए तो अट्ठाईस में माइनस दो ही आएगा और ये माइनस चार आएगा, तो इसको हल किए तो माइनस दो और इसको हल किए तो माइनस चार, और माइनस चार और दो कितना होता है तो आप कहेंगे सर माइनस छः होता है, और माइनस छः ऑप्शन नंबर बी में है, और यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऐसे खजमजाया तो देख लीजिए नीचे आपको हल किए हैं, यहाँ पे देख सकते हैं कि इसमें से घटाए, पहले इसको हल किए तो यहाँ पे माइनस का चार आया, जब इन दोनों को हल किए तो यहाँ पे माइनस का दो आया, और माइनस का दो माइनस चार कितना हो गया छः। क्लियर है ना? ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। और अगला क्वेश्चन है आपके सामने ये क्या है कि निम्न को हल करें। अब सीधा सिंपल है भाई साहब, पहले इसको हल करेंगे ब्रैकेट वाले को, ब्रैकेट में भी बारह हल किया जाता है तो पाँच सात कितना होगा बारह। अब कोई ज़्यादा बंदा चालाक होगा तो माइनस पाँच या प्लस सात घटाकर इसको कहेगा कि प्लस का दो होगा, नहीं ऐसी गलती मत करना, आपसे पूरा ख़त्म हो जाएगा कहानी। इस माइनस वाले को हम नहीं लेते हैं, सीधा पाँच सात जो जोड़ते हैं बारह। ठीक है, तो ये हो गया माइनस का बारह, आई नौ छः कितना हो जाएगा प्लस का पंद्रह, तो घटाएंगे तो कितना आएगा सर प्लस का तीन आएगा, और तीन में माइनस का गुणा करेंगे तो माइनस हो जाएगा, तो माइनस तीन आ गया, यानी कि यहाँ से यहाँ तक हल किए तो माइनस तीन आया। फिर बारह और पंद्रह जोड़ेंगे कितना हो जाएगा सत्ताईस, कितना हो जाएगा सत्ताईस हो जाएगा, और सत्ताईस में से तीन घटाएंगे तो कितना होगा तो चौबीस, यानी कि सर यहाँ से जो हो गया हमारा पूरा यहाँ से यहाँ तक आ गया वो चौबीस आ गया। और इसका एक बटा दो है तो एक बटा दो माने कितना हो जाएगा इसका तो सर बारह हो जाएगा, और बारह में बहत्तर से भाग करेंगे, बहत्तर में बारह से भाग करेंगे तो कितना आ जाएगा छः, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। आया समझ में मेरे भाई? ठीक है, नहीं आया तो नीचे देख लीजिए, यहाँ पे किया भी गया है। ठीक है, पाँच सात कितना हो गया बारह हो गया, फिर नौ छः कितना हो गया पंद्रह हो गया। तो इतना विस्तार में करने की क्या ज़रूरत है, आप जल्दी जल्दी फटाफट कीजिए ना, आज आपका आंसर कितना आ जाएगा छः आ जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आप इस पर डिजिटल सम लगाइए। क्या लगाइए भाई साहब, इस पर डिजिट, डिजिटल सम लगाइए, डिजिट सम, ठीक है, यूनिट डिजिट, डिजिट सम लगाइए, यूनिट डिजिट नहीं कहा जाता है, डिजिटल सम लगाइए, तुरंत आपका आंसर आ जाएगा। कैसे, तो डिजिटल सम क्या होता है कि आठ एक कितना हो गया नौ, तो छोड़ दीजिए इसको, इसको भी छोड़ दीजिए, आठ तीन ग्यारह एक बारह, फिर बारह को जोड़िए तो एक का दो कितना होता है सर तीन हो गया। ठीक है, थोड़ा देखिए यहाँ पे, तो आठ एक नौ और नौ खत्म हो गया, तीन और एक कितना हो गया चार, सॉरी यहाँ पे कितना आया था चार आया था, तो इसका डिजिटल सम आया चार, फिर प्लस है तो प्लस कीजिए, चार तीन सात एक आठ, ठीक है। अब आठ चार तीन सात एक आठ, आठ है कितना हो गया नौ, ठीक है, आठ है कितना हो गया नौ हो गया, नौ पहले से ख़त्म है और फिर यहाँ पे क्या है आठ है, तो आठ रख दीजिए, इसका डिजिटल सम होगा। माइनस इसका देखिए चार एक पाँच छः ग्यारह, नौ ख़त्म हो जाएगा, पाँच तीन आठ एक नौ ख़त्म हो जाएगा, छः चार दस, और दस का मतलब क्या होता है एक, फिर बराबर है तीन और एक, देखिए यहाँ पे छः तीन नौ, पाँच तीन आठ एक नौ, इसका ख़त्म हो जाएगा डिजिटल सम। आप प्लस का ए है तो आप प्लस का ए रखिए यहाँ पे। अब देखिए आठ चार बारह, अब बारह का फिर डिजिटल सम कीजिए तो दो एक कितना हो जाएगा तीन, और तीन में से एक घटेगा तो कितना आ जाएगा दो आ जाएगा। यानी इसका डिजिटल सम क्या होना चाहिए भैया, इसका डिजिटल सम दो होना चाहिए। देखिए किसका डिजिटल सम जो है आपका दो है, तो देखेंगे कि सर दो चार छः और आठ चौदह, और चौदह का डिजिटल सम चार एक पाँच होगा, ये नहीं हो सकता। फिर ये देखिए ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये हो जाएगा। इसका डिजिटल सम जोड़िए ना, दो जीरो जीरो जोड़िए तो दो प्लस जीरो प्लस जीरो जोड़ेंगे तो दो ही आएगा, और ऑप्शन नंबर सी आपका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। समझ रहे हैं ना। तो ऐसे क्वेश्चन में डिजिटल सम लगाइए। देखिए जहाँ पे गुणा और भाग रहता है ना वहाँ पे डिजिटल सम नहीं लगता है आपका, अगर कट जाता है तो डिजिटल सम लग जाएगा, लेकिन नहीं करता है तो डिजिटल सम आप नहीं लगा सकते, ठीक है। तो इसमें डिजिटल सम काम कर गया, हमारा आंसर आ गया 200। देखिए 200 दिया भी है, इसको विस्तार में हल किया है, आप देख सकते हैं, समझ रहे हैं ना। हाँ ये क्वेश्चन थोड़ा सा इम्पोर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, क्योंकि आपके एग्जाम में ये दोबारा रिपीट होगा, ध्यान रखिएगा, दोबारा रिपीट होने वाला है, 90% चांस है इसका रिपीट होने का। तो सीधा सीधा इसका ट्रिक क्या होता है भाई सब, देखिए एक्स माइनस ए है और उसके बाद से ए माइनस बी है, बराबर इतना दिया है। तो एक बार क्या करना कि आप एक्स माइनस ए बराबर जीरो करना और एक बार एक्स माइनस बी बराबर क्या करना जीरो, यहाँ से आपके एक्स का मान आ जाएगा। तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा ए और एक्स बराबर क्या हो जाएगा बी, तो ए और बी इसका मान हो जाएंगे। डायरेक्ट ऐसे याद रखेंगे भाई साहब, नहीं तो लंबा चौड़ा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। बाकी देखिए हल करना है तो आप ऐसे हल कीजिएगा, टाइम लीजिएगा, इतना इतना टाइम कहाँ है आपके एग्जाम में, नहीं है ना। हाँ तो ध्यान रखेंगे, इस तरह से हल आपको नहीं करना है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, आज तो बहुत आसान है भैया, एक बटा एक गुणे दो। देखिए इनका अंतर एक एक का है और प्लस करके बीच में दिया गया है, दिया गया ना, ये प्लस ये प्लस ये प्लस ये प्लस, अंतर एक का है। तो सीधा सीधा ये जो लास्ट वाला है ना इसको उठा कर कर दीजिए तो नौ बटा दस आपका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। और देखिए नौ बटा दस किस में है, ऑप्शन नंबर सी में है, सीधा हो जाएगा, कुछ नहीं करना है यार, ठीक है। अगला देखिए क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, हाँ ये भी क्वेश्चन अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण है। Three root five plus under root एक सौ पच्चीस सत्रह दशमलव आठ है, तो अंडर रूट अस्सी प्लस छः रूट फाइव का मान क्या होगा। तो इसको हल करने के लिए क्या करेंगे, तो देखिए ये थ्री रूट फाइव दिया है, और प्लस जब एक सौ पच्चीस को तोड़ेंगे तो पाँच गुणे कितना होगा पच्चीस, और पच्चीस का वर्गमूल पाँच होता है तो पाँच हो गया और रूट फाइव हो गया। जब इसको जोड़ेंगे तो पाँच और तीन कितना हो जाएगा आठ और रूट फाइव ये है। तो एट रूट फाइव का मान जो दिया है वो दिया है सत्रह दशमलव आठ आठ, ठीक है। हमसे पूछा क्या है, तो हमसे पूछा है कि अंडर रूट एटी या plus six under root five पूछा है, ठीक है। यहाँ पे हल करते हैं, अंडर रूट एटी plus under root जो है कितना है आपका under root six under root five है, ठीक है, ये पूछा है। तो अस्सी का जब खंड करेंगे तो सोलह पाँच कितना होता है अस्सी, यानी चार बाहर हो जाएगा। तो ये हो गया चार रूट फाइव प्लस, क्योंकि पाँच बचेगा ना तो उसमें रहेगा रूट में सिक्स रूट फाइव, तो ये कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे सर टेन रूट फाइव हो जाएगा। तो ये टेन रूट फाइव का मान हमको क्या करना है, निकालना है। तो क्या करेंगे कि इस टेन रूट फाइव में देखिए, इस टेन रूट फाइव में आप ऊपर नीचे एट रूट फाइव से क्या कर दीजिए गुणा, क्या इसका मान में कोई अंतर पड़ेगा, तो आप कहेंगे सर बिल्कुल नहीं पड़ेगा। बस हो गया सवाल, बस आपका सवाल क्या हो गया, हो गया। देखिए टेन रूट फाइव था तो रूट फाइव से रूट फाइव क्या हो जाएगा, कट जाएगा, ऊपर बचेगा टेन और उसके बाद से और कट रहा है तो कटा दीजिए, तो कहेंगे सर दो पचे दस और दो चौके कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। और इसका मान दिया था, कितना दिया था, देखिए इसका मान दिया था सत्रह दशमलव आठ आठ, तो ये हो जाएगा सत्रह दशमलव आठ आठ, उसके बाद से गुणे पाँच अब बटे चार, सीधा सीधा है। अब गुणा करा दीजिए तो पाँच आठ चालीस का जीरो, पाँच आठ चालीस चार, चौवालीस का चार, उसके बाद से बचा पाँच सत्ते पैंतीस और पैंतीस चार उनतालीस का नौ, दशमलव लग जाएगा, फिर पाँच एकम पाँच और तीन आठ, यानी कि नवासी पॉइंट फोर फोर में चार से आपको क्या करना है, भाग करना है। तो भाग कर दीजिए तो नवासी पॉइंट चार चार में तो चार दूना कितना हो जाएगा आठ, फिर नौ बचा तो चार दूना के आठ दशमलव, फिर चौदह, तो चार तिया कितना हो जाएगा बारह और चार पचे बीस, यानी बाईस दशमलव तीन पाँच होगा। अब बाईस दशमलव तीन पाँच किस में है, तो आप देखेंगे ऑप्शन नंबर बी में है और यही आपका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। आया समझ में? मुझे आशा है कि ये चीज़ें जो है आपको अच्छे तरीके से समझ में आई होगी। और ये BODMAS पर आधारित आपके ग्रुप डी में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे गए थे, सेम यही क्वेश्चन आपके रिपीट होने वाले हैं, तो ध्यान दीजिएगा। आज जो है हमने मैथ के सेवन क्वेश्चन BODMAS पे पूछे गए थे, उसको हल कर लिया, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।